Hello दोस्तों, गुड इवनिंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे New Vlog में। तो दोस्तों, कल का ब्लॉग जहाँ से ख़त्म किया था वहीं से ब्लॉग की फिर से शुरुआत कर दी है। तो यहाँ पर हम शाम का खाना बना रहे हैं। तो सबसे पहले तो हम आलू और मटर को रख देंगे उबलने के लिए, क्योंकि थोड़ी सी हमें टिक्की भी बनानी है और उसके बाद में फिर खाना बनाएंगे। तो यहाँ पर मटर तो मैंने सुबह के टाइम ही भिगो दी थी पानी में, तो अच्छे से मटर हमारी भीग चुकी है। वैसे तो नहीं बनाते, लेकिन थोड़ी सी मटर रखी थी तो मैंने कहा चलो बना लेते हैं। और आरोही भी आज बहुत ज़्यादा जिद कर रही थी, जो कि आप सभी ने कल के ब्लॉग में देखा था कि आरोही के टीका लगा है, तो उसकी वजह से आरोही बहुत ज़्यादा परेशान थी। लेकिन अब आरोही बिल्कुल ठीक है और जो जहाँ पर टीका लगा है वो हाथ भी बिल्कुल ठीक है और अब दर्द भी नहीं हो रहा है। तो अब तो खेल रही है, लेकिन कल थोड़ा सा ज़्यादा परेशान थी। और यहाँ पर मटर आलू अच्छे से उबल गए थे, उसके बाद में मैंने सारी तैयारी कर ली है। वो आप सभी के साथ में कुछ भी चीज़ें मैंने शेयर नहीं की हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है और गर्मी की वजह से इतना ज़्यादा परेशान हो जाते हैं खाना बनाने में कि मन होता है कि जल्दी जल्दी बस कुछ जल्दी वाला बना लें। लेकिन हम मटर सुबह के टाइम भिगो चुके थे, तो मैंने कहा चलो बना लेते हैं। और यहाँ पर मैंने टिक्की बहुत सारी सेंक भी ली हैं, जो कि मैंने आ, जो आलू का भरता तैयार किया था उसमें मैंने मिलाया था अरारोट। वैसे तो चावल का आटा भी मिला सकते हैं, क्योंकि चावल का आटा अगर हो तो वो मिलाओ तो ज़्यादा अच्छा रहता है, लेकिन हमारे पास चावल का आटा नहीं था तो अरारोट था, वही मैंने मिला लिया था, थोड़ा सा बस हल्का सा। और अच्छे से टिक्की हमारी बन गई थी, अच्छे से सिक भी रही हैं। तो बस हल्की हल्की आंच में मैंने सारी टिक्कियाँ सेंक ली हैं। और यहाँ पर मैंने पहले तो आरोही को एक कटोरी में, सबसे पहले आरोही ने ही टिक्की खाई है। और चटनी मैंने बाज़ार से मंगवा ली थी, क्योंकि चटनी नहीं हम बना पाते हैं घर पर, और इन दिनों में वैसे भी हम बनाना भी नहीं चाहते हैं। जो है ना कि थोड़ी बहुत चीज़ें जो भी बन जाती हैं वही काफ़ी हैं। और टिक्की तो बहुत अच्छे से हमारी बनी थी, एकदम से गांव के तरीके से, देसी तरीके से, क्योंकि जो बाज़ार से जो भी चीज़ें आती हैं वो कुछ भी चीज़ें मैंने नहीं डाली थी, बस चटनी ही मंगाई थी।
तो दोस्तों रात के बज चुके हैं नौ और सभी लोग खाना खा चुके हैं, लेट गए हैं। और अभी हमारे काम बाकी हैं, बर्तन धुलने हैं। चूल्हे की पुताई तो हमारी ननद जी ने कर दी है और यहाँ पर भी पुताई की है, आप सभी को दिखाते हैं।
यहाँ बरामदे में हमारी ननद जी ने पुताई की है और और चूल्हे की भी पुताई कर दी है। अभी बर्तन धुलने बाकी हैं, वो हम धुलेंगे सुबह के टाइम, क्योंकि काफ़ी टाइम भी हो चुका है और लाइट भी नहीं आ रही है, तो गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही है। और वैसे तो हम लोग पुताई करने वाले नहीं थे, लेकिन बुआ आई तो बुआ ने देखा कल है त्यौहार, जो कि आषाढ़ी का त्यौहार, तो बुआ ने बोला कि पुताई कर दो, बिना पुताई लिपाई नहीं होगी। हमारे यहाँ का ये नियम है कि लिपाई के ऊपर लिपाई नहीं होती है, लिपाई के ऊपर पहले पुताई की जाएगी मिट्टी से, उसके बाद में लिपाई होगी। तो वैसे तो दोपहर के समय में आप सभी को मैंने दिखाया था, वहाँ उतने बीच की मैंने पुताई की थी, लेकिन मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती है तो उसकी वजह से यहाँ की छोड़ दी थी। तो वही हमारी ननद जी अभी बिल्कुल अभी पुताई करके गई हैं छत पर लेटने के लिए। और गर्मी की वजह से सभी लोग छत पर ही लेटते हैं, कुछ लोग पीछे वाले घर में। और मिलते हैं आप सभी को सुबह के टाइम, तब तक के लिए आप सभी को नमस्ते, अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा।
और इधर आप सभी से हम मिले हैं दूसरे दिन सुबह के टाइम, तो आप सभी को गुड मॉर्निंग। और आज है 21 जुलाई, दिन है रविवार का, और आज है आषाढ़ी का त्यौहार। तो हम लोग आज आषाढ़ी का त्यौहार भी मनाएंगे, लेकिन उससे पहले चाय नाश्ता कर लेते हैं। अभी सुबह सुबह आज मैंने नहीं नहाया है क्योंकि अभी थोड़ी सी लिपाई पुताई भी करनी है और थोड़े से जो हमारे यहाँ आषाढ़ी अषाढ़ा बनाए जाते हैं वो भी हम बनाएंगे, जो कि आषाढ़ के दिनों में उनको भगवान माना जाता है, हमारे यहाँ भगवान हैं वो, तो उनको हम लोग दीवार पर बनाएंगे और जिस तरीके से बनाएंगे आप सभी के साथ में भी शेयर करेंगे। तो सभी लोग गांव में बनाते हैं, हर जगह पर बनाते हैं, कहीं-कहीं पर नहीं बनाते होंगे, लेकिन हमारे यहाँ सभी लोग बनाते हैं। जितने भी हमारे पड़ोस में गांव हैं तो वहाँ पर सभी लोग बनाते हैं और हमारे गांव में भी बनते हैं। और यहाँ पर पहले दूध गर्म कर लेते हैं, उसके बाद में चाय बनाएंगे और खाना रख देंगे पकने के लिए सब्जी वब्जी, उसके बाद में ही चलेंगे पीछे वाले घर में, वहीं पर बनाएंगे। यहाँ पर घर में तो नहीं बनाए थे क्योंकि यहाँ पर कहीं पर अच्छे से जगह भी नहीं है और आज लिपाई पुताई भी करनी है। तो वैसे तो हमने कुछ ज़्यादा लिपाई पुताई नहीं की थी, हमारी ननद जी ने लिपाई की थी और बुआ ने की थी, क्योंकि आप सभी को कल ही बताया है कि थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है। और आज भी हमारी भी थोड़ी सी जो बाहाँ है जिसमें टीका लगा है वो थोड़ा सा दर्द कर रहा है, तो थोड़ी सी सूजन भी आ गई है, गांठ जैसी बन गई है। और मैंने अपनी सिकाई नहीं कर पाई है क्योंकि आरोही की बहुत ज़्यादा दर्द कर रही थी, बाहाँ दर्द कर रही थी, तो उसकी मैंने सिकाई कर दी थी और अपना दर्द हम भूल गए उसके आगे, तो उसकी सही हो गई है। अब हल्का सा दर्द है और हल्की सी गांठ पड़ी है उसके, और आज और सिकाई थोड़ी बहुत कर देंगे।
और यहाँ पर हम आ गए हैं पीछे वाले घर में बनाने के लिए। तो कुछ इस तरीके से हमारे यहाँ आषाढ़ी अषाढ़ा बनाए जाते हैं और बहुत ही प्यारे बनते हैं। कुछ लोग मोर भी बनाते हैं, तो मोर तो मैंने नहीं बनाया था, बस आषाढ़ी अषाढ़ा ही बना दिए थे। यहाँ पर एक यहाँ पर बना दिया था और एक बाहर की साइड में। और वैसे तो दीवारें अच्छी इतनी अच्छी नहीं है क्योंकि पुताई उताई नहीं हो पाई है बारिश की वजह से। और जब हल बारिश ना होती तो हल्की सी लिपाई पुताई हो जाती दीवार पर, तो दीवार हमारी अच्छे से हो जाती। हर साल पुताई हो जाती है दीवार पर, लेकिन इसी इस बार अब की बार पुताई नहीं हो पाई है बारिश की वजह से। तो बुआ ने कहा कि चलो ऐसे ही बना दो, क्योंकि दीवारें तो हैं तो वैसे पुताई की है, पहले की है, अभी तुरंत से पुताई नहीं कर पाई है। और आज लिपाई भी ऐसे ही हो जाएगी। पुताई यहाँ पर जन्मदिन के बाद में की थी एक बार, तो उसी के ऊपर लिपाई हो जाएगी। तो बुआ करेंगी यहाँ पर लिपाई, हम तो नहीं कर पाएंगे। और यहाँ पर बन चुका है आषाढ़ी अषाढ़ा हमारा। और अब एक हम बना देंगे बाहर की साइड में, बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो कुछ लोग बड़े बड़े भी बनाते हैं, कुछ लोग छोटे बनाते हैं, तो मैंने इतना बड़ा बनाया है, अच्छा लग रहा है। और अब बाहर की साइड में ये एक बना देते हैं, आप सभी को पास से दिखा देते हैं। तो आप सभी भी कमेंट में हमें बताना कि आप सभी के यहाँ आषाढ़ी का त्यौहार मनाया जाता है या फिर नहीं, और किस किस तरीके से मनाया जाता है। तो हमारे यहाँ तो कुछ इस तरीके से मनाया जाता है। आप आप सभी के साथ में मैंने पिछले साल भी शेयर किया था, जब हमारे यहाँ आषाढ़ी का त्यौहार हम लोगों ने मनाया था। तो हर बार से इसी इसी तरीके से मनाया जाता है। और ये जो त्यौहार है आषाढ़ी का, ये सबसे पहले पड़ता है। इसी अब आषाढ़ी का त्यौहार पड़ चुका है, अब त्यौहार शुरू हो जाएंगे। अब सावन में त्यौहार आएंगे, उसके बाद में बस त्यौहार ही त्यौहार हैं। और अब तो सावन भी कल से शुरू हो जाएंगे। और यहाँ पर हमारे पीछे वाले घर में आषाढ़ी अषाढ़ा मैंने बना दिए थे। उसके बाद में आ चुके हैं यहाँ पर नए वाले रूम में। तो यहाँ पर भी थोड़ी बहुत साफ़ सफाई करनी है, तो मैंने कहा यहाँ पर भी पोछा ओछा लगा देते हैं और जो भी साफ़ सफाई करनी है, क्योंकि आज हर जगह पर साफ़ सफाई करनी है और लिपाई पुताई करनी है। और यहाँ पर कल ये आरोही के पापा ने मोटरसाइकिल पर पॉलीथीन ढक दी थी, तो वही रखी है, इसको मैंने कहा घर ही करके रख देते हैं। और जो भी यहाँ पर पोछा ओछा लगाना है वो भी हम लगा देंगे, अच्छे से साफ़ सफाई कर देंगे। और आरोही तब तक घर पर थी, जो भी है ना कि थोड़े बहुत अपनी बुआ के साथ में हेल्प करा रही थी, और उसको भी नहाना है और हम लोग भी अभी नहाएंगे। सुबह का खाना हमारा बन चुका है, जो कि परवल की सब्ज़ी बनाई थी और थोड़ी सी रोटियां सेंकी थी। आरोही के पापा भी चले गए हैं और पापा की भी इन दिनों में थोड़ी सी तबीयत नहीं ठीक है, तो वो भी जाते हैं दवाई लेने के लिए। तो आरोही के पापा के साथ में ही पापा भी गए हैं दवाई लेने के लिए। तो सभी ने खाना खा लिया है हल्का फुल्का।
और अभी हम, हमने और हमारी ननद जी ने खाना नहीं खाया था, तो हम लोग जब बनाएंगे तभी खाएंगे, पूड़ी कचौड़ी बनाएंगे अभी, क्योंकि अभी पूड़ी कचौड़ी बनना बाकी है। तो वो हम लोगों ने कहा कि नहा धो कर के बनाएंगे, क्योंकि जो बाकी का जो खाना है वो तो बन चुका है, सभी लोग खा भी चुके हैं, तो इतनी जल्दी भी नहीं है। तो अब आराम से खाना बनाएंगे। और यहाँ पर आरोही देखो कपड़े धुल रही है अपने, और बुआ ने यहाँ पर थोड़ी सी मिट्टी लगाई है दरवाजे के सामने, तो बुआ मिट्टी लगा चुकी हैं। और अब हमारी ननद जी तब तक करेंगी लिपाई, तब तक मैंने कहा यहाँ की भी साफ़ सफाई हो गई है। और थोड़ा बहुत ही जो है ना कि मैंने थोड़ी बहुत ही साफ़ सफाई कर पाई थी, ज़्यादा नहीं कर पाई थी। और लिपाई पुताई तो हमारी ननद जी ने ही सारी की थी। कल रात को भी आप सभी को दिखाया था कि उन्होंने बरामदे में पुताई की थी, काफ़ी टाइम हो गया था तब हमारी ननद जी ने पुताई की थी। और आज लिपाई कर रही हैं यहाँ पर, क्योंकि बरामदे में भी लिपाई करनी थी और कमरे में भी थोड़ी थोड़ी लिपाई रहती है, वो भी कर दी है। और बाहर भी थोड़ी सी थोड़ी थोड़ी ही लिपाई है, ज़्यादा नहीं है। और पीछे वाले घर में सारी लिपाई बुआ ने कर दी थी। और यहाँ पर आरोही यहाँ पर हमसे बोल रही थी कि मम्मा नहाएंगे, तो मैंने कहा अभी थोड़ी देर में हम तुमको नहवा देंगे, क्योंकि इतनी जल्दी भी नहीं है, अब तो आराम से धीरे धीरे खाना बनाएंगे, सारे काम पहले कर लेंगे उसके बाद में खाना बनाएंगे। और आप सभी दोस्तों को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, हमें बहुत अच्छा लगता है। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। और जो दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। और यहाँ पर हम लोग नहा धोकर आ चुके हैं। आरोही बगिया से नहा कर आई है बुआ के साथ में, और हम भी नहा चुके हैं, हमारी ननद जी भी नहा चुकी हैं, लेकिन हमारा भी खाना नहीं बन पाया है। तो बुआ बोल कर गई थी कि तब तक चीनी और घी से जो है ना कि भगवान जी को खिला देना, भोग लगा देना। तो हम लोगों ने कहा चलो आरोही भी आ गई है हमारे साथ में, तो मैंने कहा चलो खिला देते हैं, उसके बाद में जब हमारा खाना बनेगा पूड़ी कचौड़ी सब्जी, तब हम दोबारा से खिलाएंगे। तो यहाँ पर बस आ गए थे खिलाने के लिए, क्योंकि काफ़ी टाइम हो चुका है, लगभग ग्यारह बज चुके थे और अभी भी हमारा खाना आना नहीं बन पाया है। आलू उबल चुके हैं, बस पूड़ी कचौड़ी बनानी है और सब्जी बनानी है। तो यहाँ पर हम, हमने और आरोही ने भगवान जी को भोग लगा दिया है। और उसके बाद में यहाँ पर आ चुके हैं अब खाना बनाने के लिए। कचौड़ियाँ हम लोगों ने थोड़ी सी बना ली हैं, अब बस सेंकनी है। तो पहले कचौड़ी सेकेंगे और बीच में हम पूड़ी भी सेंक लेंगे, लेकिन पहले जो है ना कि थोड़ा सा तेल ज़्यादा रहता है तो पहले कचौड़ी ही हम लोग सेंकते हैं, फिर थोड़ा सा कम तेल हो जाता है, फिर अच्छे से कचौड़ी सिक नहीं पाती हैं। तो यहाँ पर बस अब खाना बना लेते हैं। और थोड़ी सी यहाँ पर मक्खियाँ लग रही थी, तो पंखा भी रख लिया है कि अच्छे से डुलाते जाएंगे और खाना भी हमारा आराम से बन जाएगा। लेकिन इतने टाइम आज गर्मी इतनी तेज़ लग रही थी, क्योंकि सुबह के टाइम ही इतनी ज़्यादा गर्मी लगती है और अब तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है। धूप ये बहुत तेज़ आज निकली है। वैसे तो हल्के से बादल आदल छाए रहते हैं, लेकिन आज बिल्कुल भी बादल आदल नहीं है, बहुत तेज़ धूप निकली हुई है। गर्मी भी बहुत तेज़ है। आज पूरा दिन गर्मी बहुत तेज़ थी और धूप भी बहुत तेज़ थी। और कचौड़ियाँ मैंने कहा जो भी थोड़ी सी हैं पहले वही सेंक लेते हैं, उसके बाद में बीच में हम पूड़ी सेंक लेंगे और फिर थोड़ी बहुत कचौड़ियाँ हम लोग बाद में निकालेंगे, गर्मा गर्म फिर खाएंगे। उसी बीच जो भगवान जी हमारे बने हैं आषाढ़ी अषाढ़ा, उनको भी खिला दिया था, क्योंकि ये वाला खाना भी खिलाया जाता है। तो जैसा होता है वैसा ही हम लोग करते हैं, शुरू से जैसा होता हुआ आ रहा है उसी तरीके से सभी लोग मनाते हैं। और कुछ जो होते हैं ना कि रीति रिवाज बदल भी लेते हैं हम लोग, लेकिन ये त्यौहार सभी लोग इसी तरीके से मनाते हैं। और किस कुछ दीदियों ने हमारी कमेंट किए हैं, उनके भी आज हम जवाब देंगे। तो एक हमारी दीदी जी ने कमेंट किया था कि आप ये नहीं बताती हो कि आपका टॉयलेट बन पाया है या अभी नहीं। तो दीदी जी अभी टॉयलेट हमारा नहीं बन पाया है, वैसे तो बन गया है, कंप्लीट हो गया है, लेकिन अभी उसमें पलस्तर बाकी है और जो टाइल लगनी है वो भी बाकी है, दरवाज़ा नहीं लग पाया है। तो ये सारी चीज़ें अभी नहीं बन पाई हैं टॉयलेट में, तो इसी वजह से उसको चालू भी, भी नहीं किया है। और जो पुराना वाला टॉयलेट है वही हम लोग यूज करते हैं। और एक हमारी दीदी जी ने कमेंट किया है कि आरोही को देखकर अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि आरोही बहुत ज़्यादा रो रही है। तो आरोही बहुत ज़्यादा, थोड़ी सी भी इसके चोट लग जाती है, बहुत ज़्यादा परेशान होती है।
तो यहाँ पर हमारे बन चुके हैं आलू कचौड़ी और पूरी।
और यहाँ पर हमारी कचौड़ियाँ बहुत ही अच्छे से सिक रही हैं, एकदम से गर्मा गर्म कचौड़ी बनकर तैयार हो गई हैं।
इधर बैठी हुई है आरोही ये खाने के लिए।
और यहाँ पर हम लोग आ चुके हैं खाना खाने के लिए। और पापा और ये लोग तो सुबह के टाइम थोड़ा सा खाना खा चुके थे, तो इन लोगों को कम भूख लगी थी, लेकिन हमें तो बहुत ज़्यादा भूख लगी थी। तो आरोही, हमने सभी ने खाना, जितने लोग घर पर थे उन सभी ने खाना खा लिया था। और आरोही के पापा थोड़ा हल्का ही खाना सुबह के टाइम खा कर गए थे, तो ये दोबारा से आ गए हैं। तो यहाँ पर आरोही के पापा खाना खा रहे हैं। और आज हमारी दीदी जी आई हैं, जो कि ननद दीदी, ये हमारी बड़ी वाली दीदी हैं। आप सभी को कई बार ब्लॉगों में दिखाया, जब भी आती हैं आप सभी को दिखाते हैं। तो काफ़ी दिनों से आने के लिए बोल रही थी, लेकिन बीच में बिटिया की तबीयत ख़राब हो गई थी, इनकी छोटी वाली बिटिया की, तो फिर नहीं आ पाई थी। और आज आई हैं तो आरोही के पापा बुला कर ले आए हैं। और इनको भूख भी लगी थी, तो मैंने कहा चलो खाना भी खा लो। और यहाँ पर आरोही भी उठकर बैठ गई है, इसको भी भूख लग गई थी। और साथ में आरोही के पापा लेकर आए हैं कुछ खाने के लिए, जो कि टिक्की, समोसा, मिर्चा, यही सारी चीज़ें लेकर आए हैं। तो मैंने कहा सभी को नाश्ता करा देते हैं।
और बुआ भी आ गई हैं, हमारी ननद जी भी आ गई हैं, जो कि छोटी वाली साधना। और यहीं पर सभी लोग बैठ गए हैं, पंखा चला लिया है, लाइट तो नहीं है लेकिन अब की बार आरोही के पापा ने प्लेट यहाँ पर लाकर रख दी है, तब से यहीं पर रखी है, तो उसी से दिन में पंखा चलता रहता है। और यहाँ पर सबको मैंने कहा खिला देते हैं। और गर्मी बहुत तेज़ हो जाती है, इतनी तेज़ गर्मी हो जाती है कि दिमाग काम नहीं करता है इन दिनों में। और फिर मैंने कहा कि थोड़ा सा आज शाम के टाइम में तो लाइट अच्छी आ जाती है, दिन में कम आती है लाइट। अब लाइट एक दो दिन से, दो दिन से शायद एक दिन से आने लगी है, ध्यान नहीं हमें सही से है। और लाइट आई थी तो मैंने दीदी से बोल दिया था कि बर्फ़ थोड़ा सा बना देना दीदी, तो दीदी ने बर्फ़ बना दिया है।
तो यहाँ पर ये बर्फ़ आ गया है, आरोही लाई है, आरोही को सेक सेके मिट्टी का। ये यहाँ पर लगा है, दिखाता
आरोही अभी लेकर आई है दीदी के यहाँ से बर्फ़, तो मैंने कहा इसकी सिकाई कर देते हैं।
इधर दिखाओ दिखाओ।
और आरोही इतना ज़्यादा आज हंस रही है सिकाई करने में, आप सभी देख रहे हैं, इतना ज़्यादा खुश है।
ये देखो अभी बाह बहुत ज़्यादा सूजी है। बढ़िया लगा। कितनी ज्यादा हंस रही है यार, कल रोत रहा आज हंस रही है। हाँ इधर और देव कहती पत्थर रखी कतई भैया, खूब बढ़िया करके सिकाई करने दो। ठंडा लगा थे हम अपनी सेक ली वो, ठीक है।
आज आरोही की बाहाँ दर्द नहीं कर रही है तो इसी वजह से ठंडा ठंडा पानी लग रहा है, तो बहुत ज़्यादा आरोही खुश है, बहुत ज़्यादा हंस रही थी।
तो हंस गई यार वो।
तो मैंने कहा चुपचाप लेटी रहो और जल्दी से बस सिकाई कर देते हैं। आज बिल्कुल भी इसकी दर्द नहीं कर रही है, चाहे कितना भी इसकी बाहाँ को दबाओ फिर भी नहीं दर्द कर रही है।
आज बे आज बिटिया दर्द ता नहीं कर, आज पिरात नहीं।
से शाम तक हमारे यहाँ तीन, तीन बार खाना बना था सुबह के टाइम, उसके बाद में पूड़ी कचौड़ी बनाई थी दोपहरी में, और फिर जब दीदी आई थी तब हम लोगों ने खिचड़ी बनाई थी। तो उन लोगों को जो मेहमान आए थे सभी को खिचड़ी खवाई थी और सबने भी, सबने खाई थी, मेहमानों ने ही नहीं सभी ने खिचड़ी खाई थी।
सभी लोग तैयार हो गए हैं दावत के लिए। इधर आओ, इधर कहाँ जा बड़े चले गए।
और शाम के टाइम में है दावत गांव में, तो यहाँ पर सभी लोग तैयार हो चुके हैं दावत खाने के लिए।
ये आरोही
और आरोही को मैंने जो आरोही की मौसी कपड़े लेकर आई हैं, जो कि हमारी छोटी वाली बहन, वही कपड़े मैंने पहना दिए हैं, क्योंकि कई दिनों से आरोही बोल रही थी कि मम्मा वो वाले नए वाले कपड़े पहनेंगे, तो आज मैंने इसको पहना दिए हैं। और यहाँ पर सभी लोग तैयार होकर खड़े हैं, अभी दावत खाने के लिए बस जा ही रहे हैं। और बुआ उस दिन हमारी ननद जी गई थी तो वही कपड़े लेकर आई हैं, तो वही दिखा रही थी यहाँ पर कि ये वाली टी शर्ट लेकर आए हैं।
चलो।
जो कि उनके यहाँ बच्चा हुआ है, छोटा सा बच्चा आया है और उसी का नामकरण है, तो उसी की दावत है।
अपने आप बंद कर दो दीदी मैं बंद
तो वहीं पर हम सभी लोग जा रहे हैं दावत खाने के लिए और सभी लोग चल रहे हैं।
फिर डिब्बा निकाल लो।
तो वहाँ को, वहाँ का तो आप सभी को मैंने कुछ भी नहीं दिखाया था क्योंकि गांव में सभी को पसंद नहीं होता है, तो बस इतना।
हाँ ठीक।
और आज का ब्लॉग दोस्तों बस यहीं तक। आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। ब्लॉग पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें और जो दोस्त चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते, अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा।